जय श्री कृष्णा। स्वागत है आपका सारथी त्रिशला के साथ। कैसे हैं आप लोग, कैसे हैं घर में सब, जरूर बताइएगा। क्या किसी ने आपको भी अपने फोन पे ब्लॉक कर दिया है? क्या कोई आपको हर जगह से ब्लॉक करके आपसे रिश्ता खत्म कर गया है या आपका रिश्ता खत्म होने के कगार पर आ गया है? तो आप अपने मोबाइल पर ये एक छोटा सा काम करिएगा और देखिएगा कैसे आपको वो सामने वाला पर्सन अनब्लॉक कर देता है। बिल्कुल आज नंबर्स का कुछ ऐसा मैजिक बताऊंगी जिससे आपका हर काम बनता चला जाएगा, लेकिन उससे पहले कुछ ज़रूरी बातें बताऊंगी और उसके लिए पहले ये जान लीजिए कि मैं कौन हूँ। मैं आपके एस्ट्रोलॉजर हूँ, वास्तुशास्त्री हूँ, चेहरा भी पढ़ती हूँ, आवाज़ भी पढ़ती हूँ और हाथों की लकीरें भी पढ़ लेती हूँ। चूंकि आपकी सारथी हूँ इसीलिए जीवन में आपको हर चीज़ का सार देने चली आती हूँ। जब कभी भी हमारा अच्छा भला चल रहा काम अटक जाता है, अच्छा भला हमारा चल रहा काम किसी ना किसी कारण से रुकने लगता है, घर में चल रही चीजें अचानक से खराब होने लगती हैं, हमारा कई सालों का रिश्ता एकदम से टूटने की कगार पर आ जाता है, अचानक से हमारे इर्द गिर्द के लोग हमसे बात ढंग से नहीं करते हैं, सब हमसे उखड़े उखड़े रहते हैं, तो ये मान के चलिए कि आपके जीवन के अंदर राहु का तांडव चालू हो चुका है। अगर किसी ने आपकी छोटी सी बात पर नाराज होकर आपको ब्लॉक कर दिया है, अगर कोई आपसे रूठ गया है और उसने आपको हर जगह से अपने जीवन से हटाने के लिए आपको अनफ्रेंड कर दिया है, आपको ब्लॉक कर दिया है, आपको ब्लैक लिस्ट में डाल दिया है, तो आपको क्या करना चाहिए? आपको अपने मोबाइल के ऊपर पांच गुलाब के फूलों की तस्वीर लगा लेनी चाहिए। हाँ जी, अपने वॉलपेपर पर यह तस्वीर ज़रूर लगा लीजिए। बहुत सारी ऐप्स आती हैं जिनसे आप एडिट कर पाते हो, तो इसके ऊपर एडिट करके एक नंबर लिख दीजिए और नंबर क्या होगा? नंबर होगा वन फाइव सिक्स टू। इस नंबर को एडिट करके इन पांच गुलाबों के ऊपर लिखिए और अपने वॉलपेपर पे लगा दीजिए और फिर देखिए कैसे सामने वाला आपको अपने आप अनब्लॉक भी करेगा और आपके पास लौट कर भी आएगा। चलिए जी, अगर आपका काम नहीं बन पा रहा है, आपका पैसा कहीं पर स्टक हो गया है, कोई पैसा देने का नाम ही नहीं ले रहा है, तो आपको शनिवार के दिन छह बादाम ले लेने हैं और एक मुट्ठी काले तिल ले लेने हैं। आपको काले रंग के कपड़े के ऊपर पहले काले तिल रख देने हैं और उसके ऊपर आपको छह बादाम रख देने हैं।
आपको इसे एक पोटली बना लेनी है और जाकर आपको शनि मंदिर में चढ़ा देना है। नहीं हो शनि मंदिर तो पीपल के पेड़ के नीचे चढ़ा दीजिए। अगर आपके इर्द गिर्द के पड़ोसी, रिश्तेदार, आपके ऑफिस के लोग, आपके बॉस आपके साथ बहुत पक्षपात कर रहे हैं, आपको लेकर उनका रवैया बहुत नेगेटिव है, तो 5 इमरती ले लीजिए और रविवार के दिन उसके ऊपर दही डालकर आप भैरव बाबा के मंदिर में चढ़ा आइए। अगर आपकी कोई भी चीज़ बनने पर नहीं आ रही है, बहुत मेहनत के बावजूद भी मेहनत का फल प्राप्त नहीं हो रहा है, बहुत पैसा कमा रहे हैं लेकिन उस पैसे को सही से यूज़ नहीं कर पा रहे हैं, सही जगह इन्वेस्टमेंट्स नहीं हो पा रही हैं, तो ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि आपकी कुंडली का बारहवां भाव आपको कहीं ना कहीं दिक्कत दे रहा होता है। ऐसी कंडीशन में अपने हाथ से शनिवार के दिन 7 छाते 7 लोगों को जाकर दान कर दीजिए। जब जीवन के अंदर बहुत सारी परेशानी आ जाए और खास करके शादी के मैटर में, या तो शादी हो नहीं रही है, बात चलती है, बात चल चल के खत्म हो जाती है, कोई पसंद है लेकिन वो हाँ नहीं कर रहा है, वो हाँ कर रहा है तो उसके माँ बाप हाँ नहीं कर रहे हैं, शादी हो गई है लेकिन अब शादी निभ नहीं रही है, शादी के बाद अचानक से बहुत सारी दिक्कतें आनी चालू हो गई हैं, शादी के बाद एक ऊपर जा रहा है, एक डाउन हो गया है। अगर ऐसी कंडीशंस आपके साथ आकर खड़ी हो गई हैं तो शनिवार के दिन आपको 7 मुट्ठी काले तिल ले लेने हैं, आपको 5 मुट्ठी काली उड़द की साबुत दाल ले लेनी है और उसके ऊपर आपको एक पीतल का दिया रख लेना है। ये सारा सामान आपको एक काले कपड़े के ऊपर रखना है। उसके बाद आपको बैठकर 108 बार हनुमान जी के या शिव जी के किसी भी मंत्र का जाप कर लेना है। अगर आप 7 बार हनुमान चालीसा का पाठ कर सकते हैं तो वो कर लीजिए। और ये सारा सामान उठाकर आपको ले जाकर शनि मंदिर में छोड़ देना है। करके देखिए छोटे-छोटे से उपाय और फिर देखिए जीवन में परिवर्तन कैसे आता है। अगर कोई आपसे बहुत प्यार करता है और आप भी उससे बहुत प्यार करते हैं, लेकिन कोई तीसरा आपके जीवन में आप दोनों के बीच में आकर खड़ा हो गया है, आपके प्यार को आपसे दूर हो जाने का डर आपको सता रहा है, आपका प्यार आपको कमिटमेंट नहीं दे रहा है, अपने वॉलपेपर के ऊपर राधा कृष्ण की एक तस्वीर लगा लीजिए और उसके ऊपर आप एडिट करके एक नंबर लिख दीजिए और नंबर क्या होगा, 666। और फिर देखिए कैसे आपके जीवन में परिवर्तन आता है। ये तस्वीर आप सिर्फ एक दिन के लिए लगाएंगे और वो दिन होगा शुक्रवार। अगले दिन आप इसे हटा दीजिएगा। बहुत दिन मोबाइल के ऊपर भगवान की फोटो नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि हम गंदे संदे हाथ भी लगा देते हैं ना, हम मोबाइल लेके टॉयलेट्स में भी चले जाते हैं। जब आप लगा के रखेंगे तो ध्यान रखिएगा, ये गलती मत करिएगा। अगर आपका प्रेमी आपको झूठ बोलता है, बार बार आपसे चीट करने की कोशिश करता है, आपको छोड़कर इधर उधर और लड़कियों से या और लोगों से बातें करता है, तो आपको उसे सुधारने के लिए क्या करना चाहिए? आप उसे एक दहाड़ते हुए शेर का फोटो भेज दीजिए, लेकिन उसके नीचे एक नंबर भी जरूर लिखकर भेजिएगा। और नंबर क्या होगा, 818 करके। तो देखो मेरी जान, छोटे-छोटे से उपाय होते हैं पर जीवन में मैजिक ले आते हैं। आपके जीवन में भी आ जाए ना ये मैजिक तो मुझे जरूर बताना, मैं फिर आऊंगी ना कुछ नया, कुछ अलग, कुछ अद्भुत लेकर। आपकी कुंडली में भी आपको कोई ग्रह बहुत परेशान कर रहा है या आपका पार्टनर भी आपको चीट कर रहा है, तो दिए गए नंबर्स पे कॉल करिए, व्हाट्सअप करिए या मैसेज करिए। अपनी कुंडली, अपनी जिंदगी के बारे में जानिए और उसका सही समाधान पाइए। मैं फिर आती हूँ कुछ नया लेके, तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा, रिश्तों में मजबूती बना के रखिएगा, अपने सारथी के साथ यूं जुड़े रहिएगा, प्यार देते रहिएगा, प्यार लेते रहिएगा, ख्याल रखिएगा अपना और उनका जिनसे आप प्यार करते हैं। मैं जल्द आपसे मिलने आऊंगी, तब तक के लिए राधे कृष्ण।
सारथी मां त्रिशला ज्योतिष के क्षेत्र में विश्वविख्यात नाम है। ज्योतिष शास्त्र में पीएचडी मां त्रिशला पिछले 22 वर्षों से ज्योतिष की सभी परंपरागत विधाओं के साथ-साथ अनेक दुर्लभ गुण विधाओं जैसे परछाई एवं नब्ज के अध्ययन से अपनी सटीक भविष्यवाणी और पूर्वानुमान के लिए विख्यात हैं। अपने उपायों द्वारा लाखों लोगों का जीवन संवार चुकी मां त्रिशला लगातार 2016 से ज्योतिष विभूषण अवार्ड प्राप्त कर रही हैं। साल 2018 में उन्हें उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने ज्योतिष विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया था और साल 2016 में उन्हें राजस्थान में बेस्ट एस्ट्रोलॉजर के अवार्ड से नवाजा जा चुका है।